नमस्कार, मैं हूं vartikananda और ये है थी हूं रहूंगी podcast. मेरे सामने है साइमा। साइमा कौन? आवाज सुनिए।
ये गिला है आपकी निगाहों से, फूल भी हो दरमियाँ तो फासले हुए, देखा एक ख्वाब तो ये सिलसिले हुए, दूर तक निगाह में है गुल खिले हुए।
जाहिर है इस आवाज को आपने आज से पहले कभी नहीं सुना। ये आवाज गुमनामी की आवाज है। मैं इस समय श्रीनगर में हूं। मेरे सामने बैठी है साइमा। जगह है राजबाग। साइमा 25 साल की है। 25 साल की इस उम्र में उसने संघर्ष की कई सीढ़ियां चढ़ ली हैं। बमुश्किल वो बडगांव से पहुंची है श्रीनगर। आगे का रास्ता तय होना बाकी है। कौन है साइमा? साइमा ने कई चीज़ें अपने बारे में बताई। 12th उन्होंने की बडगांव से और उसके बाद वो पहुंच गई कश्मीर यूनिवर्सिटी। इस समय बीए कर रही हैं वो म्यूज़िक में। साइमा, कैसा है ये सफ़र बडगांव से श्रीनगर? कैसे हुआ ये यात्रा कैसे शुरू हुई?
मेरी ये जो शुरुआत है, इस चीज़ का मुझे शौक़ बचपन से ही था म्यूज़िक का। तो फिर उस समय मुझे पता नहीं था कि मैं क्या करूं, कहाँ जाऊं, कहाँ पे परफॉर्म करूं। जब मेरी स्कूलिंग चल रही थी वहाँ पे मैं जब हमारी फेयरवेल पार्टी या सुबह जो प्रेयर होती थी उसमें मैं पार्टिसिपेट करती थी। तो उसके बाद स्कूलिंग ख़त्म होने के बाद मैंने 12th girls higher secondary school Magam में एडमिशन लिया। तो फिर वहाँ पे मैं 2 साल रही हूँ। वहाँ पे भी मैं सुबह मॉर्निंग में प्रेयर कराती थी और जो जितने भी पार्टी वहाँ पे होती थी, फेयरवेल या कुछ भी, उसमें मैं पार्टिसिपेट करती थी। उसी दौरान मुझे एक वहीं पे मुझे एक सर मिला, उसने मुझे बोला कि आप क्यों नहीं इस चीज़ का ऑडिशन करती हो, म्यूज़िक का ऑडिशन क्यों नहीं करती हो। तो मैंने बोला सर मुझे नहीं पता। घर में तब एक रेडियो था, तो उस पर एक प्रोग्राम आता था सिंगिंग सुपरस्टार।
वो एक सिंगिंग कंपटीशन था, तो मुझे ये हुआ कि मुझे भी शौक़ हुआ उसमें परफॉर्म करने का, लेकिन मुझे पता नहीं था मुझे कहाँ जाना है कहाँ नहीं जाना है।
Saima की 3 बहनें हैं और 2 भाई हैं। सबसे बड़ी है साइमा अपने घर में। वो एमए करना चाहती है, पीएचडी करना चाहती है, फिल्मों में गाना चाहती है और बडगांव से अभी पहुंची है श्रीनगर। मैंने पूछा साइमा से, साइमा दिल्ली देखी है कभी? तो साइमा ने क्या कहा?
नहीं, नहीं,
नहीं देखी। कौन कौन से शहर देखे हैं श्रीनगर और मतलब जम्मू कश्मीर के अलावा?
जम्मू कश्मीर के अलावा कुछ भी नहीं।
साइमा ने जम्मू कश्मीर के अलावा अभी हिंदुस्तान के किसी हिस्से को नहीं देखा, लेकिन आंखों में इतनी रोशनी है और उसकी आवाज़ में ऐसी लचक है, उसकी आवाज़ में ऐसी लर्जिश है कि सुनने वाला सुनता ही रह जाए। बडगांव से फिर पहुंची श्रीनगर, फिर क्या हुआ?
उसके बाद मुझे एक फ्रेंड मिली, तो वो भी थोड़ा सा शौक़ रखती थी इस चीज़ का। तो उसको पता था कि श्रीनगर कहाँ है, कैसे जाना है, कहाँ पे गाड़ी मिलती, कहाँ नहीं मिलते। मुझे ये चीज़ पता नहीं थी।
साइमा को ये नहीं पता था कि श्रीनगर कहाँ है, कहाँ से गाड़ी मिलती है, कौन सी बस मिलती है, लेकिन उसकी स्टोरी ऑफ करेज और स्टोरी ऑफ होप है कि उसने बडगांव से ढूंढना शुरू किया कि श्रीनगर कहाँ है।
नहीं।
फिर श्रीनगर कैसे मिला?
फिर उसने बोला एक दिन हम जाएंगे उधर, जो शाम को आता है रेडियो पे प्रोग्राम सिंगिंग कंपटीशन, हम भी उसमें पार्ट लेंगे। तो मैंने बोला हम कहाँ जाए? उसने बोला आप आ जाओ मेरे साथ, मैं दिखाऊंगी, मुझे पता है। मैंने बोला ठीक है। तो हम सुबह निकले, मैंने घर वालों को बोला मुझे ऑडिशन पे जाना है आज, तो बोला ठीक है। तो पहले मना किया पापा ने, फिर मैंने मम्मा को मनाया, मम्मा ने पापा को मनाया। तो उसके बाद हम निकले सुबह। तो जब हम उधर पहुँचे रेडियो, मैं फ्रेंड के साथ ही थी, तो जब रिसेप्शन पे पहुँचे तो हमने बोला, वहाँ पे एक सर था, मैंने बोला सर हमें अंदर जाना है। बोला कहाँ जाना है? मैंने बोला हमें ऑडिशन करना है। बोला किसने बुलाया है, कुछ किसने बुलाया है आपको? मैंने बोला हमें किसी ने नहीं बुलाया, बस जो शाम को प्रोग्राम आता है सिंगिंग कंपटीशन, हमें भी उसमें पार्ट लेना है। बोला ऐसे नहीं छोड़ते अंदर, आप लोग ऐसा करो आप जाओ। तो फिर हम लगभग 2-3 घंटे उधर ही थे, खड़ा थे। तो फिर मेरे आंखों में आंसू आ गए उस दिन। <laughs> मैंने बोला फिर शायद मुझे कल को फिर नहीं जाने देंगे घर वाले, तो मैं क्या करूं। तो फिर मैं उसको देखती रही, देखती रही। उसने बोला आप इधर आ जाओ, आप कहाँ से हैं? मैंने बोला मैं बडगाम से हूँ। बोला अच्छा अच्छा, वो खुद टंगमर्ग से है। तो उसने बोला आप मेरी नेबर हैं, तो आप बोलो क्या करना है, कहाँ जाओ। मैंने बोला सर ऐसी ऐसी बात है। तो उसने बोला ठीक है एक मिनट। तो फिर मुझे उसने अंदर भेजा एक सर के पास, सतीश मेल सर, वहाँ पे एक म्यूज़िक डायरेक्टर है, उसके पास भेजा। तो उसने बोला ज़रा सुनाओ कुछ, तो मैंने सुनाया, तो वो खुश हो गया, बोला ठीक, आवाज़ ठीक है आपकी, आप ऐसा करो आप नेक्स्ट वीक आना, हम आपको एक प्रोग्राम देंगे उभरते हुए फ़नकार, आप उसमें पार्टिसिपेट करना। तो फिर मैं नेक्स्ट वीक I, मैंने उसमें पार्टिसिपेट किया। तो तब से ये शुरू हो गई। फिर मुझे एक सर वहाँ पे मिला, उसने बोला मेरा इंस्टीट्यूट है, मैं आपको सिखाऊंगा। तो फिर मुझे बड़गाम से श्रीनगर, मतलब उस दिन मैं उन दिनों में छोटी थी, तो मुझे वो ना बहुत हेक्टिक होता था। और क्लास वहाँ पे स्टार्ट होती थी 4 बजे से शाम के 6 बजे तक। फिर जब 6 बजे ख़त्म होती थी फिर बहुत मतलब देर होती थी मुझे। फिर मुझे घर में डांटते थे, मुझे बोलते थे आप इतनी लेट क्यों आई वो ये। तो फिर ऐसे ऐसे एक दिन मैंने सुना एक कंपटीशन हो रहा है, छूना है आसमान, तो मैंने उसमें पार्टिसिपेट किया। वो पुलिस कर रही थी तब J&K police. तो फिर मैंने उसमें पार्टिसिपेट किया, उसमें मैंने फर्स्ट पोजीशन लाई डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। फिर वो 3 डिस्ट्रिक्टों को था यहाँ पे टाइगर हॉल में, उसमें भी मैं फर्स्ट पोजीशन लाई। तो उसके बाद मैंने सिंगिंग सुपरस्टार और एक कंपटीशन आया, उसमें भी हिस्सा लिया, वहाँ पे मैं फर्स्ट रनर अप रही। उसके बावजूद भी मैंने कई सारे ये सिंगिंग कंपटीशन किए जो मैंने जीते हैं।
तो साइमा ने आसमान को छूने की जो बात ठानी थी, तो ठानते ठानते वो पहुंच गई श्रीनगर और आज जिस 5 सितारा होटल में परफॉर्म करते हुए साइमा हमें मिली है, वहाँ वो सुना रही है कई तरह के गाने जो कि आप साथ साथ सुन भी सकते हैं। अच्छा साइमा, तो ये बताइए कि हम अभी इस समय राजबाग में हैं और इसी साल तो ये होटल खुला भी है और पिछले कई महीनों से आप यहाँ पर गा रही हैं। तो 1 घंटे सुबह आना, फिर 1 घंटे वापस जाना, और बीच में परिवार भी परेशान तो रहा और आपने फिर भी स्ट्रगल करके आप यहाँ तक पहुँच गई। अब आपकी नज़र कहाँ पर है, क्या करना चाहती हो आगे?
शौक़ तो मुझे प्लेबैक Singer बनने का बहुत शौक़ है और लाइव भी करती हूँ मैं, लाइव परफॉर्मर भी हूँ और प्लेबैक भी करना चाहती हूँ। यहाँ पे चल रहे हैं मेरे कुछ सॉन्ग्स रेडियो पे भी, टीवी पे भी, तो मैं और आगे जाना चाहती हूँ।
तो साइमा अभी बहुत आगे जाना चाहती हैं, कहाँ जाना चाहती हैं कोई नहीं जानता और कोई ना जाने की तस्वीर ही तो है ये थी हूँ रहूँगी। 70 और 80 के दशक के बहुत सारे गाने साइमा ने सुनाए, ऐसे गाने कि जैसे लगा कि जैसे ज़िंदगी सामने आकर एक नई बात कह रही हो। इस समय सामने बैठी हैं डॉक्टर रश्मि सिंह, जो कि प्रिंसिपल रेजिडेंट कमिश्नर हैं और उन्हीं की वजह से मेरी इनसे मुलाकात भी हुई। तो रश्मि जी, आप एक गाना सुनते हुए बहुत इमोशनल हो रही थी, आज जाने की ज़िद ना करो, और उसे गा रही थी साइमा, जिससे आपकी भी मुलाकात आज पहली बार हुई।
आज जाने की जिद ना करो, आज जाने की जिद ना करो, यूं ही पहलों में बैठे रहो, यूं ही पहलों में बैठे रहो, आज जाने की जिद ना करो। हाय मर जाएंगे हम तो लुट जाएंगे, ऐसी बातें किया ना करो, आज जाने की जिद ना करो।
हुनर को देख करके जो है बहुत गर्व हुआ, क्योंकि हमारी जो बच्चियां हैं और जम्मू कश्मीर में हमारे जो कॉलेजेस हैं, हमारे स्कूल्स हैं, उसमें जिस तरह के हुनर हैं, वो हुनर जब हमारे सामने आते हैं और हमें लगता है कि इनको हमें और भी अधिक जो है उनको मौका देने की ज़रूरत है और बड़ा प्लेटफॉर्म मिलने की ज़रूरत है, जिससे कि ये हुनर जो है वो आगे बहुत लोगों तक जो है वो ये तब्दील हो सके, या एक तरह से जो इनके ऑप्टिमम कैपेसिटी होती है, जिसका कमर्शियल प्रॉस्पेक्ट भी बहुत है, क्योंकि आज की तारीख में बच्चे जहाँ लाइवलीहुड के लिए कई अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढते हैं, तो एक डिग्निफाइड लाइवलीहुड भी इसके साथ में जुड़ी होती है।
तो ये संघर्ष की कहानी है और हम जो यहाँ पर आए हैं, हमें यहाँ लेकर आई हैं प्रोफेसर शबनम मीर, जो कि कश्मीर यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं। तो प्रोफेसर शबनम, आप तो इतने सारे स्टूडेंट से रोज़ डील करती हैं। ये एक अलग तरह का स्टूडेंट है जो दिन में पढ़ रहा है, शाम में परफॉर्म कर रहा है और स्ट्रगल के बीच में वो बड़ी मुश्किल से कश्मीर की ही यात्रा अभी तय कर पाया है।
सो ये जो इसका स्किल है ये तो गॉड गिफ्टेड है ही है, प्लस इसकी करेज की दाद देनी पड़ेगी। और उसके साथ साथ जो हम स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज जो आजकल का दौर चला है कि स्किल ट्रेनिंग दे दो बच्चों को, so that they can be self sufficient, they can be independent and they can have their own livelihood and they can support their families. Plus new education policy is also emphasizing on these aspects.
इस मुलाकात के बाद होटल से हम 3 लोग निकले, लेकिन लगा तो ऐसा जैसे हम 4 थे। साथ में चल रही थी साइमा की आवाज़।
Saima की उस आवाज़ से मैं खुद को परे नहीं हटा पाई। मैंने सुबह साइमा को फ़ोन किया, कहा कि theehoonrahungi कि इस podcast की 4 पंक्तियों को क्या वो गुनगुना पाएगी। मैंने बताया कि 2012 में असल में ये मेरी किताब थी जो छपी थी और उसी की पहली कविता थी जिसे मैं चाहती हूँ गुनगुना दे। साइमा ने कहा वो कोशिश करेगी और कुछ ही मिनटों में उसने 2 वर्जन्स रिकॉर्ड करके भेजे। मैंने कहा, साइमा क्या हम इसमें म्यूज़िक इंसर्ट कर सकते हैं? उसने कहा इसके लिए शायद किसी स्टूडियो में जाना होगा और वहाँ शायद पेमेंट देनी होगी। साइमा की तरह मैं भी अक्सर ये सोचती हूँ, इस बड़ी दुनिया को बड़े दिनों से करीब से देख रही हूँ, लेकिन बड़े दिल के लोग मुझे बड़े मुश्किल से मिलते हैं, चाहे वो tinkajailradio की यात्रा हो या theehoonrahungi. साधन संपन्न लोग अपने हिस्से के एक टुकड़े को भी बांटना नहीं चाहते, लेकिन ये ज़रूर चाहते हैं कि दुनिया उजली और सुंदर हो। तो मैंने तय किया कि हम बिना धुन के ही साइमा के गुनगुनाए हुए इस मंत्र को इस्तेमाल करेंगे। हाँ, ये भी तो बताऊं, साइमा को मैंने ये पंक्तियाँ लिख कर भेजी थी, तो साइमा का जवाब आया उसे हिंदी पढ़ने नहीं आती। फिर मैंने उसे रिकॉर्ड करके भेजा और फिर साइमा ने इसे गुनगुनाया। साइमा और उसके जैसे बहुत से और सितारे इस आसमान में अपने लिए जगह ढूंढ रहे हैं। ये छोटे छोटे जुगनू हैं। होटल में तो बहुत से लोग आते होंगे, वो शायद साइमा की तरफ पूरी आंख उठाकर भी ना देखते हों। उन्हें लगता होगा कि कोई है जो गा रहा है, ये जाने बिना कि जो गा रहा है असल में वो अपनी आत्मा को निचोड़ कर उसमें डूबा हुआ है। साइमा, तुम इन सुरों में ऐसे ही डूबे रहो, आसमान तुम्हारे सामने है। इस एपिसोड के लिए मैं आभारी हूँ डॉक्टर रश्मि सिंह की और प्रोफेसर शबनम मीर की। मेरा आभार उस होटल के लिए भी है जिसने साइमा पर भरोसा किया और उसे एक मंच दिया।
इस एपिसोड को आप तक पहुंचाने के लिए 2 छात्रों की भूमिका भी अहम है। वंशिका कोठारी, जिसने दिवाली की छुट्टी में जाने से पहले ये तय किया कि वो इस एपिसोड को एडिट करेगी, और अनन्या निगम, जिसने बहुत सारे कामों के बीच भी हर बार समय निकाला कि वो कुछ पोस्टर्स को बना सके। इस बड़ी सी दुनिया में कुछ छोटे छोटे दिए ऐसे ज़रूर हैं जो अंधेरे रास्तों में रोशनी ले आते हैं। अब सुनिए साइमा की आवाज़ में मेरा ये मंत्र, थी, हूँ और हमेशा रहूँगी।
ज़ुबान बंद है, पलकें हैं भीगी, सच मुठनी पड़ा है आसमाने। मैं अपने पंख खुद बनूंगी, मैं थी हूँ और हमेशा रहूंगी। मैं थी हूँ और हमेशा रहूंगी।
theehoonrahungi के लिए मैं vartikananda. दिवाली मुबारक।